ये तो सारे लोगों को, पूरे मुल्क को मालूम है इस वक्त क्या चल रहा है, कितनी महंगाई है इस वक्त, हद से ज़्यादा महंगाई बढ़ रही है। बाज़ार में अगर इंसान जाता है, मूली एक के जी मिलता है पचास रुपये में। मैं मैं सोचता हूँ, मैं कमिश्नर साहब को गुजारिश करता हूँ, म्यूनसिपलिटी के कमिश्नर साहब को गुजारिश करता हूँ, क्योंकि वो मार्केटिंग चेकिंग क्यों नहीं करता है। आप कमिश्नर साहब, आप मार्केटिंग चेकिंग करो, आप देखो मार्केटिंग में इस वक्त कितनी महंगाई है। शलगम साठ रुपया के जी देते हैं, मूली पचास रुपया के जी देते हैं, गाजर चालीस रुपया के जी दे। इस पर कमिश्नर साहब थोड़ा कदम उठाओ, क्योंकि इस वक्त लोग गरीब है, गरीब तबका है कश्मीर में। सिक्सटी फाइव परसेंट लोग यहाँ के जो गरीब लोग हैं उन पर हद से ज़्यादा असर पड़े हैं। मैं कंसर्न तहसीलदार साहिबानों को भी गुजारिश करता हूँ, वो भी मार्केटिंग चेकिंग करें, क्योंकि इस वक्त अंडे मामूली से एक अंडे आठ रुपया सात रुपया में बेचते हैं। कम से कम तहसीलदार साहिबान और कमिश्नर साहिबान इसकी तरफ अगर ध्यान दे, महंगाई में थोड़ा कमी मत आ जाएंगे। इसलिए स्टाफ क्राइम ने आज मीटिंग बनाई। अब स्टाफ क्राइम खुद हाथ में ये ले जाएंगे, मगर अभी थोड़ा हमें इलेक्शन का टाइम है, अभी आफ्टर इलेक्शन के बाद स्टाफ क्राइम खुद मार्केटिंग चेकिंग में आ जाएंगे। उसके कंसर्न एस एच ओ साहिबान साथ होंगे, जो जो ये मार्केटिंग में मुनाफाखोरी करेंगे उसके लिए सेंट्रल जेल तो बना कर है, ऐसे अनासरों के लिए सेंट्रल जेल तो बना सर बने हैं। उसके बाद रेवेन्यू डिपार्टमेंट में इस वक्त हमारे बेलट जो पड़ते हैं इलाके फक, यहाँ खिम्बर, छत्रोहमा, हाडोरा, हारवन, दाराथीर, शोहमा, यहाँ के पटवारी जो है पहले तो ये आज लोगों को मिलते नहीं। आ, इनको मेरे ख्यालों से मिनिस्टरों की तरफ अब अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, किस दिन ये मिलेंगे। उसके बाद अगर मिलेंगे भी मामूली इंतखाब को लाख डेढ़ लाख रुपया मांगते हैं, ये अफसोस की बात है। ये तो पब्लिक सर्वेंट है, इसको पब्लिक का काम करना है। इसको इनको पटवारी साहिबानों को मैं गुजारिश करता हूँ, इतना जुल्म मत करे, अल्लाह से डरे।
क्योंकि आपको कल अल्लाह के पास जवाब देना है, इतना जुल्म मत करो। आप एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख रुपया लोगों से मांगते हैं, ये बहुत गलत है। आप पब्लिक सर्वेंट है, पब्लिक सर्वेंट ही रहो, उसी तरीके से काम करो।
अमीन साहब इनकी प्रॉपर्टी
इस वक्त स्टॉप क्राइम आ रहे आ रहे हैं आपको जवाब लेने के लिए। अभी इलेक्शन है, इलेक्शन के लिए हम ठहरे हैं। आप मेहरबानी करके लोगों को मत सताओ। यहाँ गरीब तबका है, सिक्सटी फाइव परसेंट लोग गरीब है यहाँ के, लोगों को मत सताओ। मैं आपसे कहता हूँ आज ये मत करो, ये बहुत गलत है। आपको अल्लाह के पास भी इसको जवाब देना है और गवर्नमेंट के पास भी जवाब देना है।
अमीन साहब इनकी प्रॉपर्टी अगर देखेंगे हद से ज़्यादा है, जो इनकी तनख्वाहें हैं, इनकी प्रॉपर्टी करोड़ों की है, वो भी चेक होनी चाहिए।
देखिए जनाब, मैंने पहले भी इलेक्शन से पहले भी गवर्नर साहब को गुजारिश की है, आप पटवारियों का जो पटवारी साहिबान है यहाँ के, इनका तनख्वाह देखो क्या है, तनख्वाह के मुताबिक उनकी प्रॉपर्टी देखो क्या है, जो इनके पास अलावा है वो किस गरीबों में बांट दे या गवर्नमेंट अपने पास रखे वो प्रॉपर्टी जो उनके पास इजाफा है, जो उन्होंने आज तक लूट खसूर किया है।
सीज किया जाए
उन्होंने वे जब यहाँ थी, यहाँ मिलिटेंसी आ गई, यहाँ बाहर से पैसे आते हैं, उससे हद से ज़्यादा लोग यहाँ के गुमराह हो गए। बहुत से लोगों ने यहाँ पर उस पैसे से कम्प्लेक्स बनाए हैं, बड़े बड़े बिल्डिंगें बनाए हैं, ज़मीन खरीदा है।
ज़मीन खरीद।
गवर्नमेंट उनको एक एक करके जवाब ले ले जाएंगे, मगर अभी तो टाइम है, आहिस्ता आहिस्ता सबको वो वापस करना है।
तो उसमें क्या N I A, C B I हाथ डालना चाहिए?
वहाँ एन आई खुद खुद उनके पास जाएंगे, सीबीआई जाएंगे, वो उनसे ले जाएंगे। जिस तरह इस वक्त लिस्ट बने हैं जो मिल्टन से वाबस्ता थे तीस हज़ार लोग जो इस वक्त सर्विस करते हैं, उनको भी आहिस्ता आहिस्ता जवाब देना है, क्या करना है।
अमीन साहब इसके साथ साथ यहाँ पे एक वबा बढ़ रहा है ड्रग्स, छोटे छोटे नौजवान जो हैं नशे में होते हैं, सड़कों में पड़े हुए होते हैं, तो कैसा ये सब ख़त्म हो जाएगा?
देखिए जनाब, आपको पता है एक बेटे ने अपनी माँ को मारा है। एक बेटे ने हमारे एरिया में एक बेटे ने अपने बाप को मारा है, क्योंकि उसको उस बेचारा ने ज़मीन बेचा है, उसको कुछ पैसा आ गया, बेटे ने उसको मारा। और ये वबा फैल गई है। स्टॉप क्राइम इसीलिए आए हैं। इंशाल्लाह हम ड्रग्स पर पूरा कंट्रोल करेंगे। जो भी इसमें मुलव्वस पाए जाएंगे उसको उम्र कैद सज़ा हम दिलवा देंगे।
जी।
उसके बाद जो चरस वरस, जो ये शराब वराब यहाँ के नौजवान इस वक्त छोटे बड़े तकरीबन 20-25 परसेंट इस वक्त इसमें मुलव्वस 25 परसेंट लोगों को इन्फेक्शन हो गई है। ये भी स्टॉप क्राइम इंशाअल्लाह रहमान आहिस्ता आहिस्ता दूर करेंगे, क्योंकि हम हम आए हैं मार्केट में, खाली हाथ नहीं जाएंगे, इन ड्रग्स फरोशों को साथ ले जाएंगे, छोड़ेंगे नहीं उनको, सलाखों के पीछे डालेंगे उनको।
अमीन साहब अगर देखेंगे स्टॉप क्राइम हर एक जो सोसाइटी में ख़राब चीज़ें हैं उन पर काम कर रहे हैं। और एक सवाल ये भी यहाँ पे खड़ा होता है कि यहाँ पे बेरोज़गारी भी बहुत बढ़ चुकी है हद से ज़्यादा। आप उस चीज़ को ख़त्म करने में किस तरह सरकार का मदद करोगे?
देखिए सर, मैंने आज से पंद्रह दिन पहले दिल्ली में एक मंत्री जी से इसके बारे में बात की, जम्मू कश्मीर के बेरोज़गारी के लिए। सारे लोगों को यहाँ नौकरी नहीं मिलेगी। यहाँ आने वाले टाइम में आफ्टर इलेक्शन जब बीजेपी का वज़ीर आला यहाँ बन जाएगी, यहाँ बहुत से इंडस्ट्रीज़ बन जाएगी, बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार नौजवान एक एक इंडस्ट्रीज़ में फैक्ट्री में एडजस्ट हो, होगा।
एक एक फैक्ट्री में एडजस्ट हो जाएगी।
इनका काम इंशाअल्लाह रहमान में हमारे मोदी जी इंशाअल्लाह रहमान इंशाअल्लाह रहमान बेरोज़गारी का खात्मा यहाँ ज़रूर करेंगे।
ज़रूर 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 ज़रूर।
इंद्रेश हमारे इंद्रेश जी ने इंद्रेश जी ने मेरे सामने पहले लेक्चर में जम्मू कश्मीर के बेरोज़गारी के लिए बात।